अगर सीधे रुख करेंगे अगली बड़ी कबर के और बिजवपूर से यह कबर सामनी आ रही है जहाँ पर भूप reload के चटके महसुश हूए है बीजवपूर और ठोबाल पट्णमें यह चटके महसुश हूए है बीजापुर और भूपल पत्नम में ये महसूस हुए है भूकम के जटके भूकम के जटकों से अलोगों में देशक का महाल भीजापुर और भूपल पत्नम के लोगों में बन गया है और लोग डर के कारण खरों से बाहर निकलाए है लिए बुकम के चटके बीजापूर में महसूस हुए और चलिए ऐसी के लेकर आप बीजापूर से संबादता सभी शमारसा जुड़ गए है सतीश क्या कुछ जानकारी है भुकम को लेकर कितना सेंटर में ये जो भुकम है वो रहा है और लोगों में अभी क्या कुछ पतिक्रिया देखने को मिल रही है जी मैं बता दूँ कि बिजापूर में ये पहली बार ऐसा हुआ है कि भुकम के जटके देखने को मिले हैं यहां से लगबग पूरे अपने बिजापूर के पूरे इलाकों में जिते भी ब्लॉक हैं और बिजापूर के एरिया से बहार आंधरा तेलंगाना जगदलपूर यह पूरे इलाकों में बुकम कजटके देखने को मिलें इसकी लगबग थीवरिता का रियक्टर इसके जो रही यहां पर लोगों को कोई दिक्कते नहीं आई है आला कि लोग पांट साथ सेकंड कर रहा है यह जिसके चलते लोग मुंगरों से भार निकल के बैवीत होने लगे थे अब वैसे किसी को जानमाल की कोई नुकसान नहीं रही है जी बिल्कुल सतीश इस तरस से अपने जौनकारी अवर कोई प्रतिक्रिया अधिकारियों के और से सामने आई है क्या ऐसे तरह के अपडेट आगे के लिए भी को एक क 14 अप्रतिक्रार आगे नहीं आई निकल आये हैं और तुसकी पीवरिता है रिक्टर स्केल पर 5.3 आखे गई है